अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ रमज़ान इफ्तारी के लिए कोई भी रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं बहुत ही हेल्पफुल टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगी, जिससे क्या ना आपका तैयारी अगर आप अभी से शुरू कर लेंगे इफ्तारी का तैयारी, तो क्या है उस वक्त आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। कम मेहनत पर आपका इफ्तारी झटपट बनकर तैयार होगा। कुछ चीज़ों का ना हमें हाथ हाथ ज़रूरत होती है, तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पर सभी जो है ना प्रिपरेशन शुरू कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर मैंने ले लिया लहसुन, जिसे मैंने इसका छिलका निकाल कर पानी से साफ़ करके फ़ैन के हवे में उसे खुला रख लिया था सूखने के लिए। जब लहसुन अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा, हमें इस तरह से चॉपर पर डालकर बिल्कुल फाइनली चॉप कर लेना है। लहसुन की ज़रूरत हमें इफ्तार के वक्त बहुत होती है, क्योंकि हम बहुत सारा ऐसा डिश बनाते हैं जिसमें हमें लहसुन की बारीक कटी हुई लहसुन की ज़रूरत होती है। उस वक्त हम बारीक काटें, उससे अच्छा है हम पहले से ही इसे बनाकर इस तरह से रख लें। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल डालकर आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें लहसुन में, बारीक कटे हुए लहसुन में। उसके बाद आप इसे कोई भी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लें। बारीक कटी हुई लहसुन क्या है ना अक्सर चाइनीज़ फूड में बहुत इस्तेमाल किया जाता है, और साथ ही आप इसे पकौड़े में भी डाल सकते हैं, कोई भी अगर सब्ज़ी बनाते हैं उसमें भी डाल सकते हैं। हमें और एक बार फिर से बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह से आप स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक एयरटाइट कंटेनर ले लिया है जिसमें हमें बिल्कुल भी पानी नहीं रखना है, और इस तरह से हम सभी लहसुन को यहाँ पर डाल देंगे और इसका लीड लगाकर हम स्टोर कर लेंगे। नमक तेल डालने से क्या है ना इसका कलर चेंज नहीं होगा और इसका टेस्ट भी अच्छा रहेगा। इसी तरह से मैं अदरक को भी क्या करूँगी, छिलका निकाल कर पानी से साफ़ करके आप चाहें तो कपड़े से पोंछ लें या फिर फ़ैन के हवे पर रख दें ड्राई होने के लिए। उसके बाद इसी तरह से फाइनली चॉप कर लें। इसमें भी हमें उसी तरह से नमक और तेल मिला देना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अदरक जो हमने बारीक काटा हुआ है इसे हम सैलेड में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हम इसे हम जो चाट बनाते हैं उसमें भी डाल सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगता है। बारीक कटा हुआ अदरक रमज़ान इफ्तार में बहुत ज़रूरत होता है, तो इसे इसी तरह से स्टोर कर लें। एक महीने से भी ज़्यादा अगर आप चाहें तो फ्रीज़ में इसे स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो इसी तरह से मैं यहाँ पर नींबू को भी बता देती हूँ। अगर आप नींबू को इस तरह से स्टोर करेंगे क्या है ना बहुत दिन तक ये फ्रेश रहेगा और बिल्कुल भी ये काले नहीं पड़ेंगे। तो सबसे पहले सभी नींबू को इस तरह से पानी में डालकर इसे 10 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दें। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। अब हमें क्या करना है, नींबू को अच्छी तरह से कपड़े से पोंछ लेना है, यानी नींबू को हम बिल्कुल सुखा देंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं रखेंगे। रमज़ान में नींबू का बहुत इस्तेमाल किया जाता है, शरबत बनाते हैं, सैलेड में डालते हैं, बहुत सारी चीज़ों में नींबू का इस्तेमाल किया जाता है, चटनी में डाला जाता है। तो यहाँ पर मैंने देखिए सभी नींबू को अच्छी तरह से कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम इसे स्टोर करेंगे। उसके लिए आपको इस तरह से लेना है जिपलॉक बैग या फिर आप कोई भी पॉलीथीन ले सकते हैं नॉर्मली जो घर पर होता है, या फिर इस तरह से एयरटाइट कंटेनर ले सकते हैं। लेकिन हमें इसके अंदर क्या करना है, इस तरह से पेपर रखना है। अगर आपके पास इस तरह से टिश्यू पेपर नहीं है तो आप यहाँ पर अपने बच्चों का जो स्कूल का कॉपी होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर न्यूज़पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इस मैंने यहाँ पर जिपलॉक बैग ले लिया है। इस तरह से हमें क्या करना है, टिश्यू पेपर इसके अंदर डाल देना है। रमज़ान में क्या होता है ना, नींबू का रेट बहुत ज़ोरों से बढ़ने लगता है। उस वक्त क्या ना हर घर में नींबू का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है और गर्मी का भी सीज़न होगा तो नींबू बहुत ही उसका रेट जो है हाई होने वाला है, आसमान को छूने वाला है। तो अगर आप इस तरह से पहले से इसे स्टोर कर लेंगे तो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी। मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा रही हूँ, इतना ही नींबू ली हूँ, आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी नींबू खरीद कर बिल्कुल इसी तरह से स्टोर कर लें। तो इस तरह से क्या ना, सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टोर करने के पहले नींबू के ऊपर हम इस तरह से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। हथेली में थोड़ा सा तेल अप्लाई कर लें, उसके बाद नींबू में अच्छी तरह से इसे लगा लें। नींबू को पानी से साफ़ करने के बाद उसे कपड़े से पोंछें, उसके बाद इस तरह से ऑयल लगाएं। फिर हमें यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं टिश्यू पेपर जिपलॉक बैग के अंदर रख लेती हूँ। आप चाहें तो न्यूज़पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बच्चों का जो स्कूल का कॉपी होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी नींबू को मैंने इसके अंदर डाल दिया है, तेल लगा लिया है। अब मैं इसके ऊपर फिर से टिश्यू पेपर रख लेती हूँ और इसे हम अच्छी तरह से बंद कर लेंगे। ऐसा करके रखने से क्या ना, नींबू के अंदर मॉइस्चर बचा रहता है, इसका बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं होगा, ना ही काला पड़ेगा ना ही सिकुड़ेगा। तो इसी तरह से आप स्टोर कर लें। नॉर्मल डे पर भी आप इस तरह से नींबू को स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने हरी मिर्च ले लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरह से पानी से साफ़ करके कपड़े से पोंछ लिया है। मैं यहाँ पर दो तरीका बताऊंगी जिससे क्या ना आप हरी मिर्च को स्टोर करके रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के लिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ना ही इसका कलर चेंज होगा। तो यहाँ पर और एक बार मैं अच्छी तरह से इसे कपड़े से पोंछ लेती हूँ और इसका जो डंडी होता है ना ऊपर का, उसे आपको निकाल देना है और पानी से साफ़ करके कपड़े से इस तरह से पोंछ लें। तो उसी तरह से मैंने यहाँ पर ले लिया है जिपलॉक बैग। इसे स्टोर करने के लिए आप चाहें तो कोई भी पॉलीथीन का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कोई भी प्लास्टिक का कंटेनर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी तरह से हम इसके अंदर पेपर डाल देंगे और सभी मिर्च को हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके ऊपर फिर से हम टिश्यू पेपर रख लेंगे और इसे अच्छी तरह से कवर कर लेंगे। इस तरह से आप फ्रीज में स्टोर कर लें, पंद्रह से बीस दिन देखिएगा बिल्कुल इसी तरह से फ्रेश ताज़े हरी मिर्च रहेंगे। मैं हमेशा से ही ऐसे ही स्टोर करती हूँ जिससे क्या है ना हरी मिर्च बिल्कुल फ्रेश रहते हैं, चाहे वो नींबू हो, हरी मिर्च हो या फिर अदरक लहसुन बारीक कटा हुआ। मैं हमेशा फ्रिज में ऐसे ही स्टोर करके रख लेती हूँ। मेरा जो है ना किचन का काम रहता है, वीडियो बनाती हूँ, तो मुझे हर वक्त क्या है ना इस तरह से तैयार सभी चीज़ें अगर रहेंगी तो मेरे लिए आसानी होगी। तो यहाँ पर और थोड़ा सा मैंने हरी मिर्च को उसी तरह से पानी से साफ़ कर लिया, इसे पोंछने की ज़रूरत नहीं है। इसका आपको डंठल जो ऊपर का है उसे निकाल देना है। और मैंने यहाँ पर ले लिया है चॉपर, सभी हरी मिर्च को मैं यहाँ पर डाल दूँगी। इसे हम बिल्कुल फाइनली चॉप कर लेंगे क्योंकि बारीक कटा हुआ हरी मिर्च जो है ना रमज़ान में हमें बहुत ही ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आपको बारीक बिल्कुल फाइनली चॉप कर लेना अगर आपके पास चॉपर है तो, या फिर आप इसका पेस्ट भी कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा पानी डालकर आप इसका पेस्ट करके भी रख सकते हैं। उसी तरह से हमें क्या करना है, हरी मिर्च में भी इस तरह से बारीक कटा हुआ हरी मिर्च में भी थोड़ा सा नमक और तेल मिला लेंगे। इससे क्या है ना इसका कलर चेंज नहीं होगा और इसका जो है ना टेस्ट बिल्कुल वैसा ही रहता है और इसका जो लाइफ टाइम जो है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। इससे क्या ना ख़राब नहीं होगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक और तेल मिलाया है इसमें। इसी तरह से आपने देखा है मैंने बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक में भी थोड़ा सा नमक तेल मिलाया है। ऐसा करने से क्या है ना इसका जो सेल्फ लाइफ होता है वो ज़्यादा दिन के लिए हो जाता है और इसका टेस्ट भी अच्छा रहता है, काला भी नहीं पड़ेगा। तो इसी तरह से हमें साफ़ बिल्कुल बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए इसके अंदर। हमें उसी तरह से इसमें एक एयरटाइट कंटेनर ले लेना है, उसमें हम इसे स्टोर कर लेंगे। इसे भी हम फ्रीज़ में स्टोर कर लेंगे। मैं यहाँ पर पंद्रह दिन का जो स्टोर होता है रमज़ान के लिए, जो भी आपको ज़रूरत है हाथ हाथ में वही शेयर कर रही हूँ प्रिपरेशन। अब इस तरह से ज़रूर तैयार कर लीजिए क्योंकि और सिर्फ छः से सात दिन ही रहा रमज़ान को।
उसी तरह से मैंने यहाँ पर हरा धनिया लिया है, जो कि रमज़ान में बहुत ज़रूरत होती है। रमज़ान के बाद भी हमें क्या ना, ये तो हर वक्त हर किचन में पाया जाता है, लेकिन अगर आपको इसे स्टोर करने का सही तरीका मालूम हो जाएगा, आप इसे 15 से 20 दिन बहुत ही आसानी से बिल्कुल फ्रेश ताज़े फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो सिंपल तरीका होता है, इसका जड़ काट कर निकाल दें, ख़राब पत्ते छांट लें, पानी से बिल्कुल भी साफ़ नहीं करना है। इस तरह से जिप लॉक बैग लें, कोई भी पॉलीथीन ले लें, कोई भी एयरटाइट कंटेनर ले लें, उसके अंदर आपको इस तरह से पेपर रख लेना है और साथ ही हरा धनिया इसके अंदर डाल देना है। फिर से उसको उसको अच्छी तरह से कवर कर लेना है उसी तरह से पेपर से। मैंने यहाँ पर टिश्यू पेपर का इस्तेमाल नहीं किया है, स्कूल का जो कॉपी होता है मैंने वही इस्तेमाल किया है। इसे भी आप इसी तरह से स्टोर करें फ्रिज में 15 से 20 दिन बिल्कुल इसी तरह से ताज़े रहेंगे। मैं यहाँ पर सिर्फ रमज़ान के लिए नहीं बोल रही हूँ, आप इसे रमज़ान के बाद भी इसी तरह से स्टोर करें, क्योंकि हरा धनिया जो होता है हर किचन का जान ही होता है, हर सब्जी में डाला जाता है, तो इस तरह से आप स्टोर कर सकते हैं। बिल्कुल उसी तरह से आप पुदीना भी स्टोर कर लें। इसे हम पत्ते इस तरह से निकाल लेंगे, पानी से साफ़ नहीं करना है, ख़राब पत्ते हमें बाहर कर देना है। और बिल्कुल हरा धनिया जिस तरह से मैंने स्टोर किया है, बिल्कुल उसी तरह से हमें पुदीने के पत्ते भी स्टोर कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया और पुदीना को किस तरह से अलग अलग स्टोर करना है तो उसकी मैंने यहाँ पर टिप्स बता दी है। लेकिन मैं यहाँ पर और एक टिप्स बताऊंगी जो कि आप चटनी भी स्टोर करके रख सकते हैं हरा धनिया और पुदीना का। और रमज़ान में इन सभी का जो है ना दाम यानी रेट बहुत ही आसमान को छूने वाला है। आप इस तरह से पहले से स्टोर कर लें, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। सिर्फ और छः से सात दिन बचा है रमज़ान को और आपको उस वक्त इबादत में ही मसरूफ़ रहना है। और इस तरह से अगर आप सभी टिप्स को फॉलो करके अभी से स्टोर कर लेंगे तो आपके लिए बहुत वक्त भी उस वक्त बचेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर बिल्कुल हाथ हाथ जो ज़रूरत होती है वही जो है ना टिप्स मैं आप लोगों को बता रही हूँ, उसी को आपको स्टोर करना है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं हरी चटनी बना देती हूँ जो कि हर डिश में हमें ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आपको हरी चटनी बनाना है, जिससे क्या ना आपका हरी चटनी का कलर भी चेंज नहीं होगा और आप इसे हफ्ता भर क्या आप इसे 20 से 25 दिन स्टोर कर लेंगे, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, इसका टेस्ट बिल्कुल सही रहेगा। यहाँ पर मैंने उसी तरह से ले लिया है एक बंडल हरा धनिया, एक बंडल पुदीना और यहाँ पर मैंने 2 इंच का अदरक लिया है, एक साबुत लहसुन लिया है और 15 से 20 मैंने यहाँ पर हरी मिर्च ले ली है। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक चम्मच साबुत जीरा और साथ ही एक चम्मच नमक ऐड कर देती हूँ। थोड़ा सा पानी डालूंगी और बिल्कुल इसका हम फाइन पेस्ट कर लेंगे। और इस चटनी को आप फ्रीज़ में स्टोर कर लें 15 से 20 या फिर आप 25 दिन बोल सकते हैं, लेकिन इतने दिनों तक नहीं रहता है, ख़त्म हो जाता है, इतना मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। लेकिन आप स्टोर कर सकते हैं, इसका कलर भी चेंज नहीं होगा ना ही इसका टेस्ट। इसमें हम नींबू बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। अगर आप नींबू का रस यहाँ पर ऐड कर देंगे तो इसका क्या है ना टेस्ट बदल जाता है, इसके अंदर थोड़ा सा कड़वा टेस्ट आ जाएगा थोड़े दिनों के बाद अगर आप नींबू ऐड कर देते हैं। इसी तरह से सिंपल चटनी बनाकर रख लें। जब भी आपको नींबू डालना है चटनी आप ले लें थोड़ा सा, उसमें ऊपर नींबू डालकर आप खा सकते हैं, दही मिक्स करके खा सकते हैं, लेकिन नींबू आप यहाँ पर ऐड नहीं करेंगे। अगर नींबू ऐड करेंगे तो थोड़े दिनों के बाद आपका जो है ना चटनी का टेस्ट जो है बिल्कुल कड़वा आ जाएगा। तो इस तरह से आपको एक एयरटाइट कंटेनर ले लेना है और सभी चटनी को इसके अंदर स्टोर कर लेना है। आने वाले माह रमज़ान में जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सभी इन चीज़ों से ही मैं आप लोगों को बनाकर शेयर करूँगी और आपको बताती भी जाऊँगी। देखिए मैंने इसे बनाकर स्टोर किया हुआ है, इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। तो उसी तरह से मैंने यहाँ पर ब्लेंडर जार ले लिया है। अब मैं यहाँ पर ब्रेड्स को भी इस तरह से कट करके डाल देती हूँ, तोड़ के डाल देती हूँ। मैं यहाँ पर ब्रेड क्रम्स बनाने वाली हूँ। इफ्तार में हमें अगर कटलेट बनानी हो तो हमें ब्रेड क्रम्स की ज़रूरत होती ही है। तो इस तरह से अगर आप ब्रेड क्रम्स पहले से बनाकर रख लें तो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी। तो मैं यहाँ पर सिर्फ इसे एक हफ्ते के लिए, वन वीक के लिए फ्रिज में स्टोर करने वाली हूँ, तो इसे मैं ड्राई रोस्ट नहीं करूँगी। अगर आप इसे एक महीने से ज़्यादा स्टोर करना चाहते हैं फ्रिज में, आप इसे हल्का सा पैन पर ड्राई रोस्ट कर लें, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ इसे एक हफ्ते से यानी दस से पंद्रह दिन के लिए ही स्टोर करूँगी, फिर मैं ताज़ा ब्रेड क्रम्स बना लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिर्फ ब्रेड को ग्राइंडर जार पर तोड़ कर डाला और उसे घुमा लिया। इस तरह से पाउडर तैयार हो गया है, हमारा ब्रेड क्रम्स तैयार है। अब मैं इसे लिड से अच्छी तरह से कवर करूँगी और इसे फ्रीज में रख लूँगी। तो इसी तरह से हमें क्या करना है ना, ड्राई नट्स को भी हम क्या करेंगे, चॉप करके रख लेंगे, क्योंकि वो तो बहुत ज़रूरत होती है मिठाई की। अगर हम कोई भी रेसिपी बनाते हैं, सिवैयाँ हो, खीर हो, पायस हो, कुछ भी अगर बनाते हैं, सिरखुरमा हो, तो हमें यहाँ पर बारीक कटा हुआ जो है ना काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट चाहिए। तो उस वक्त भी अगर हम इस तरह से पहले से चॉप करके इसे रख लेंगे तो उस वक्त भी हमारा हाथ हाथ बहुत सारा वक्त बचेगा। तो इस तरह से क्या ना, मैंने सभी ड्राई नट्स को यहाँ पर चॉपर पर डालकर बिल्कुल इस तरह से चॉप कर लिया है। इसे भी मैं स्टोर कर लूँगी या टाइट कंटेनर में, इसे भी मैं फ्रीज़ में रख सकती हूँ। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इसी तरह से अगर चॉप करके रखना चाहें छः से सात महीने के लिए फ्रीज़ में बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरह से आप चॉप करके भी रख सकते हैं। मैं इसी तरह से चॉप करके भी रख लेती हूँ। मेरी हमेशा से कोशिश रही है, मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, मेरा रेसिपी देखने वाले हैं, उनका हमेशा से वक्त बचे और आसानी से आसानी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, ताकि आप लोग बिना कोई परेशानी की रेसिपी को फॉलो करके बना सकें। तो यहाँ पर तो रमज़ान की प्रिपरेशन है, तो मैं आप लोगों के साथ क्यों ना शेयर करूँ, जो कि मैं पहले ही तैयार करके रख लेती हूँ। तो उसी तरह से यहाँ पर देखिए मैंने एक एयर टाइट कंटेनर ले लिया है और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ इमली की चटनी। इमली की चटनी मैंने पहले ही तैयार कर ली है, इसकी रेसिपी मैंने अपलोड कर दी है, लेकिन अभी जो मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा रही हूँ इसकी रेसिपी मैंने शूट किया हुआ है, आगे मैं डालने वाली हूँ, ज़रूर देखिएगा। बहुत ही मज़ेदार का चटनी बनकर तैयार होता है, खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार होती है। दही बल्ले के साथ खाएं, समोसे के साथ खाएं, चाट के साथ खाएं, बहुत ही मज़ेदार का। और आप इसे एक महीने से भी ज़्यादा फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितना ज़्यादा क्वांटिटी में बना लिया है, रमज़ान के लिए मेरा पूरा चलेगा। अगर ख़त्म हो जाएगी फिर से दोबारा बना लेंगे। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, आप ज़रूर देखिएगा जब मैं इसकी रेसिपी अपलोड करूँगी। तो यहाँ पर देखिए जितना भी मैंने तैयार किया है सभी को मैं इस तरह से स्टोर कर लेती हूँ फ्रिज में। इसी तरह से आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में भी, भी स्टोर कर सकते हैं। नींबू, हरी मिर्च, हरा धनिया, पुदीना आप इससे भी ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स को चॉप कर लिया है, ब्रेड क्रम्स बना कर तैयार कर लिया है, इमली की चटनी भी तैयार है, हरी चटनी भी तैयार है, अदरक लहसुन को मैंने बारीक काट लिया है, हरी मिर्च भी बारीक काट लिया है।
तो यहाँ पर जो है ना मैंने सभी तैयारी कर ली है, मैंने किया है, आप लोगों के साथ शेयर भी कर दिया है। आप भी इस तरह से पहले से तैयार कर लें, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। और आने वाले माह रमज़ान में मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, मेरी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है तो मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिए। मैं भी आप लोगों के लिए बिल्कुल दिल से दुआ करूँगी। आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं और आप लोगों को जो भी परेशानी है, आप लोगों की जो भी तकलीफ़ें हैं, अल्लाह दूर करे इस माह रमज़ान में। मेरे दिल से दुआ है आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आप सभी की दुआओं को भी, जायज़ दुआओं को अल्लाह ज़रूर कबूल करेगा। तो दिल से दुआ कीजिएगा, इबादत कीजिए। और मेरी इसी तरह की अगर आप लोगों को देखनी है टिप्स वाली वीडियो यानी प्रिपरेशन वाली वीडियो तो मुझे बोलिएगा, मैं ज़रूर आगे भी शेयर करती रहूँगी। अगर मेरी इस वीडियो में आप सब अब तक मेरे साथ बने हुए हैं तो आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप किस शहर से मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मेरी रेसिपी को देख रहे हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। इसी तरह से मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना उसे भी तैयार करके रखा हुआ है। अगर इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं, मैंने पहले ही अपलोड कर दी है। इस तरह से अदरक लहसुन का पेस्ट बना लें, एक महीने से ज़्यादा फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रमज़ान इफ्तार प्रिपरेशन का तरीका आप लोगों को पसंद आया है मेरा, तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।